शेह बजार में quarter 3 results का season शुरू हो चुका है, तिमाही नतीजों की शुरुआत, IT सेक्टर ने की और अब तक TCS, Infosys और HCL Tech की नतीजे आ चुके हैं आज की ब्रोकरेज रिपोर्ट में ये तीनों शेर्टों हैं ही, इसके अलावा Tata Motors और Titan को भी इस बार शामिल के आ गया है और 3550 रुपे का टागेट प्राइज दिया है, इसके अलावा Macquarie ने इस शेयर पर आउट परफर्म की रेटिंग को मिंटेन किया है और 4530 रुपे का टागेट प्राइज दिया है, वहीं Credit Suisse ने इस पर न्यूट्रल की रेटिंग को बरकरार रखा है और 3360 रुपे का टागेट प्राइज दिया है दूसरा स्टॉक जहां पैसा लगा सकते हैं वो है Infosys, IT सेक्टर की इस दमदार कंपनी पर ब्रोकरिज कंपनी C.L.A.C. ने खरिदारी की राई दी है और 1800 रुपे का टागेट प्राइज दिया है C.L.A.C. ने खरिदारी की राई दी है और 1600 रुपे का टागेट प्राइज दिया है जेफ्रीज ने खरिदारी की राई दी है और 1770 रुपे का टागेट प्राइज दिया है इसके अलावा, ंमुरा ने भी खरेदारी की राय दी है और 1900 रुपे का टागेट प्राइस दिया है वहीं बात करें मेक्वाईरी की, तो मेक्वाईरी तो मेक्वाईरी ने इस पर आउटपुफ़ॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है और 1180 रुपे का target price दिया है HSBC ने खरिदारी की राय दी है 1230 रुपे का target price दिया है वहीं मेक्कॉाइरी ने आउट पुफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है लेकिन 1500 रुपे का target price दिया है अगला स्टॉक जिसे पोर्टफोलियो में शामिल कर सकते हैं वहीं मेक्कॉाइरी ने आउट पुफॉर्म की रेटिंग को में टेन रखा है और 493 रुपे का target price दिया है पाँचवा और आखरी स्टॉक जहां दाव लगा सकते हैं इसके अलावा मेक्कॉाइरी ने आउट पुफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है लेकिन 3250 रुपे का target price दिया है वहीं बात करें HSBC की तो इस ब्रोकरेज कमपनी ने यहां पर खरिदारी की राय दी है और 3350 रुपे का target price दिया है तो यह थे हफ़ते के दमदाज stocks जिने ब्रोकरेज ने अपनी रडार पर रखा अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो उसे like और शेर जरूर करें अगले हफ़ते फिर मिलेंगे नई ब्रोकरेज रिपोर्ट नए stocks के साथ तब तक के लिए enjoy your weekend